हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो कि Governor's Pardon Power Overrides 433A, ये क्या है, यानी कि निवारक निरोध पर सर्वोच्च न्यायालय का जो निर्णय है वो क्या था, तो इसी के ऊपर जो है आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। तो प्लीज़ इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और साथ ही जो है इस वीडियो को एंड तक देखने के साथ Like करना प्लीज़ मत भूलिएगा। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी शुरू करते हैं। तो अभी हाल ही में जो है सर्वोच्च न्यायालय यानी कि SupremeCourt ने जो है फैसला सुनाया है कि एक निवारक निरोध आदेश केवल तभी पारित किया जा सकता है जबकि बंदी के कारण जो है सार्वजनिक व्यवस्था के रखरखाव पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना हो। ठीक है, तो अभी ये जो है ये SupremeCourt ने जो है सरकारों और अन्य अदालतों को निवारक नज़रबंदी के तहत जो है नज़रबंदी से निपटने के लिए उसके लिए भी निर्देश दिया है। तो अभी इसका जो कुछ जो आ, मतलब कारण जो है या मेन पॉइंट जो है वो क्या है, थोड़ा सा उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अभी सार्वजनिक व्यवस्था के लिए जो है निवारक निरोध ये क्या है, तो अभी अदालत ने ये माना है कि ये जो विवादित नहीं हो सकता है कि डेटून एक सफ़ेदपोश अपराधी हो सकता है और अगर उसे मुक्त कर दिया जाता है, मतलब उन्हें छोड़ दिया जाता है, तो भोले भाले जो लोग जो है उनको धोखा देना जारी रहेगा। तो हालाँकि निवारक निरोध आदेश केवल तभी पारित किया जा सकता है जबकि उसकी गतिविधियाँ जो है सार्वजनिक व्यवस्था के रखरखाव पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है या प्रतिकूल रूप से प्रभावित करने की संभावना है। Then उसके बाद आता है सार्वजनिक आदेश या शब्द पर स्पष्टता। तो निवारक निरोध केवल सार्वजनिक अव्यवस्था को रोकने के लिए ही एक आवश्यक बुराई है, लेकिन निवारक निरोध कानून के संदर्भ में जो है सार्वजनिक व्यवस्था की स्थिति में जो है इसे अभिव्यक्ति से जोड़कर उदार अर्थ में नहीं लिया जा सकता है। कानून का उल्लंघन जैसे कि धोखाधड़ी या आपराधिक विश्वासघात में शामिल होना निश्चित रूप से जो है कानून और व्यवस्था को जो है प्रभावित करता है। हालाँकि जब ये समुदाय या जनता को जो है बड़े पैमाने पर जो है प्रभावित करता है तभी इसे जो है सार्वजनिक व्यवस्था को प्रभावित करना कहा जा सकता है। तभी सरकार को जो है कुछ आ, सरकार को कुछ अभी निर्देश भी दिए गए।
तो राज्यों को जो है उन सभी एवं विविध कानून और व्यवस्था संबंधी समस्याओं से निपटने के लिए जो है मनमाने जो ढंग से जो है निवारक निरोध का सहारा नहीं लेना चाहिए, जिनसे कि देश के जो सामान्य जो कानूनों द्वारा निपटा जा सकता है। अभी न्यायालयों को जो है कुछ निर्देश दिए गए, लेकिन निवारक निरोध के तहत वैधता तय करने हेतु जो है अदालतों से कुछ जो सवाल है वो पूछा जाना चाहिए, जैसे कि क्या देश का सामान्य कानून स्थिति से निपटने के लिए मतलब पर्याप्त था? यदि उत्तर सकारात्मक है तो निरोध आदेश अवैध होगा। और जैसे कि उदाहरण के लिए जो है सड़क पर लड़ रहे दो शराबियों के मामले में जो है अदालत कहती है कि ये कानून और व्यवस्था की समस्या थी, ना कि सार्वजनिक अव्यवस्था का, तो यहाँ समाधान निवारक निरोध नहीं है। ठीक है, तभी निवारक निरोध स्वतंत्रता को जो है कमजोर करता है। एक नागरिक की स्वतंत्रता उसका सबसे महत्वपूर्ण अधिकार है, जिसे कि हमारे पूर्वजों ने जो है लंबे समय से ऐतिहासिक और कठिन संघर्षों के बाद जो है जीता है। अगर निवारक निरोध की शक्ति को जो है एक सीमा तक सीमित नहीं किया जाता है तो स्वतंत्रता का जो अधिकार है निरर्थक हो जाएगा, यानी कि उसका कोई मूल्य या महत्व नहीं रह जाएगा। तो इसीलिए जो है निवारक निरोध अनुच्छेद 21 यानी कि कानून की उचित प्रक्रिया के दायरे में जो है आना चाहिए और इसे जो है अनुच्छेद 22 मनमाने ढंग से गिरफ्तारी और निरोध के खिलाफ सुरक्षा तथा विचाराधीन कानून के साथ जो है पढ़ा जाना चाहिए। तो ये मतलब इसके जो है इसके बारे में था। तो अभी आता है ये जो निवारक निरोध जो है इसका जो संवैधानिक जो प्रावधान है वो क्या है। तो अभी अनुच्छेद 22 गिरफ्तारी या हिरासत निरोध में लिए गए व्यक्तियों को सुरक्षा प्रदान करता है। निरोध दो प्रकार का होता है, जैसे कि दंडात्मक और निवारक। तो दंडात्मक निरोध का जो है आशय किसी व्यक्ति को उसके द्वारा किए गए अपराध के लिए अदालत में मुकदमे और दोष सिद्धि के बाद जो है दंडित करने करने से है। वही दूसरी ओर जो है निवारक जो है निवारक निरोध का अर्थ किसी भी व्यक्ति को जो है, कोई भी व्यक्ति हो, उनको जो है बिना किसी मुकदमे और अदालत द्वारा दोष सिद्धि के हिरासत में लेने से है। तो अनुच्छेद 22 को जो है दो भाग आ, मतलब दो भाग में इसको आ, किया गया है, जैसे कि पहला भाग जो है साधारण कानून के मामलों से संबंधित है और दूसरा भाग जो है निवारक निरोध कानून के मामले से ये रिलेटेड है। ठीक है, तो ये अभी निवारक विरोध जो ये जो कानून जो है वो है। तो अभी जो है संसद के द्वारा जो है कुछ बनाए गए जो निवारक निरोध कानून जो है वो है निवारक निरोध अधिनियम अधिनियम 1950 जो कि साल उन्नीस सौ उनहत्तर में समाप्त हो गया, यानी कि 1969 में जो है समाप्त हो गया था। आंतरिक सुरक्षा का रखरखाव अधिनियम मीसा 1971 इसे साल 1978 में जो है निरस्त कर किया गया। देन उसके बाद आता है विदेशी मुद्रा संरक्षण और तस्करी गतिविधियों की रोकथाम अधिनियम C O F E P O S A nineteen देन उसके बाद उसके बाद आता है राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम एन एस ए 1980, कालाबाजारी की रोकथाम और आवश्यक वस्तु की आपूर्ति का रखरखाव अधिनियम P M M sorry P B M S E C A nineteen eighty, आतंकवादी और विघटनकारी गतिविधियां जो है रोकथाम अधिनियम डाडा टाडा 1985 साल उन्नीस सौ पचानवे में निरस्त किया गया, यानी कि 1995 में। Narcotic drugs and psychotropic substance act यानी कि P I T N D P S A nineteen eighty eight में इसको अवैध यातायात की रोकथाम की गई। देन अभी आतंकवाद निरोधक अधिनियम के पोटा जो है 2002 उसको साल 2004 में निरस्त किया गया था। भारत में जो है निवारक निरोध कानूनों से संबंधित और भी कुछ जो मुद्दे हैं, जैसे कि दुनिया के जो है किसी भी लोकतांत्रिक देश के देश ने जो है निवारक निरोध को संविधान के अभिन्न अंग के रूप में नहीं अपनाया है, जैसा कि भारत में किया गया है। और गवर्नमेंट्स जो है कभी-कभी ऐसे कानूनों का यूज़ जो है एक अतिरिक्त न्यायिक शक्ति के रूप में करती है। साथ ही जो है इससे मनमानी गिरफ्तारी का भी भय बना रहता है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के पूरे वीडियो के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो वीडियो जो है उसको देखते रहिएगा, हमारे चैनल को देखते रहिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़ हमारे वीडियोस को। और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोस को बनाने के लिए हमें बहुत ही रिसर्च और परिश्रम की ज़रूरत होती है। तो आशा करती हूँ हमारे जो परिश्रम जो है उसको आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे और ऐसे ही हमें हमारे वीडियोस को देखते रहेंगे और सपोर्ट करते रहेंगे। So please keep supporting us and keep watching our videos. Like, share and subscribe. Take care. Jai Hind.